और यूक्रेन से आज की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, युद्ध के मैदान में उतर आए हैं राष्ट्रपति पुतिन। वॉर कंट्रोल रूम में कई घंटों तक रहे प्रेसिडेंट पुतिन। पुतिन ने सभी कमांडर से अलग अलग बात की है। परमाणु हथियारों की तैनाती पर भी पुतिन ने रणनीति फाइनल की है। और देखिए, बहुत बड़ी जानकारी मिल रही है कि व्लादिमीर पुतिन खुद गए वॉर कंट्रोल रूम में और वहां पर कई घंटों का समय बिताया। प्रेसिडेंट पुतिन ने पूरी जानकारी ली, रूसी कमांडर्स से अलग अलग बात भी की और युद्ध की रणनीतियों के बारे में जानकारी हासिल की। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जब रूस के कमांडर्स से, सैन्य कमांडर से मुलाकात की है रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने। वॉर कंट्रोल रूम है ये, जहां पर युद्ध की रणनीतियां तैयार होती हैं और इसी जगह पर खुद आए रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन। घंटों यहां पर समय बिताया, मीटिंग्स की, युद्ध इस वक्त कैसा चल रहा है, क्या स्ट्रेटेजी बन रही है, इसको लेकर जानकारी रूसी सैन्य कमांडर से ली गई। साथ ही परमाणु हथियारों की तैनाती पर भी पुतिन ने आगे की स्ट्रेटेजी फाइनल की है। याद होगा आपको TV9 Bharatvarsh पर अलेक्जेंडर दुगिन, जो कि पुतिन के गुरु कहे जाते हैं, उनका एक्सक्लूसिव इंटरव्यू हमने आपको दिखाया, जिसमें उन्होंने भी यही कहा था कि यह युद्ध तभी खत्म होगा जब रूस जीतेगा। मनीष झा मॉस्को से हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए, उनसे बात करते हैं। मनीष, लगातार हम ये देख रहे हैं कि व्लादिमीर पुतिन खुद वॉर की स्ट्रेटेजी पर नजर बनाए हुए हैं। अब वो पहुंचे हैं वॉर कंट्रोल रूम में, जहां रूसी सैन्य कमांडर से उन्होंने मुलाकात की है। बड़ी बात यह कि न्यूक्लियर अटैक को लेकर के रणनीति तैयार की गई है कमांडर से बात करके। क्या जानकारी आपके पास?
आ, बिल्कुल अंजलि, देखिए बहुत बड़ा डेवलपमेंट है रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर, क्योंकि अब तक जो ये युद्ध लड़ा जा रहा था उसमें हमने देखा था कि रूस की तरफ से रूस के आर्मी चीफ हों या रूस के रक्षा मंत्री, वो नेतृत्व संभालते थे और वो प्रेसिडेंट को रिपोर्ट करते थे।
जी। बिल्कुल।
लेकिन पहली बार रूस की सेना का सर्वोच्च कमांडर वॉर रूम में उस जगह पर मौजूद था जहां पर की पूरी स्ट्रैटेजी बन रही थी। जो कमांड और कंट्रोल रूम है रूस के युद्ध का, रूस की सेना का, जहां से एक एक स्ट्रेटजी बन रही थी कि किस मोर्चे पर कितने सैनिक भेजने हैं, कौन से हथियार भेजने हैं, क्या वॉर स्ट्रेटजी होगी।
हम्म।
वहां पर प्रेसिडेंट पुतिन पहुंचे, कई घंटे तक रहे, कई घंटे तक रहकर उन्होंने एक एक कमांडर से बात की, उनसे जायजा लिया और फिर समीक्षा की कि हमारे न्यूक्लियर वॉरहेड कहां कहां पर तैनात हैं, हम हमने हमारी क्या प्लानिंग है, हमारे पास कितने मिसाइल हैं, हम उन मिसाइलों को कहां कहां पर किस तरह से इस्तेमाल करना सोच रहे हैं, हम आगे कीव पर किस तरह से आक्रमण करेंगे, हमने नाटो के लिए क्या तैयारियां कर रखी है। एक एक डिटेल कमांड कंट्रोल रूम में लेकर वहां कमांडर से लेना, यह अपने आप में इसलिए बड़ी बात है क्योंकि आप पहली बार प्रेसिडेंट पुतिन इस युद्ध को खुद लीड करने के लिए आए। अब तक उनकी सेना लीड कर रही थी, अब तक उनके रक्षा मंत्री लीड कर रहे थे और पुतिन ऐसा दिखा रहे थे कि ये एक स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन है, लेकिन पुतिन का वॉर रूम में जाकर उस युद्ध को लीड करना, इसकी पूरी रिपोर्ट, इसकी पूरी रिव्यू करना, ये अपने आप में बताता है कि पुतिन अब पूरी दुनिया को ये बताने के लिए तैयार है कि हाँ, ये उनका युद्ध है और वो इसे हर हालत में जीतेंगे।
जी। बिल्कुल।
जी
बिल्कुल, मॉस्को से देखिए हमारे सहयोगी हैवी स्नोफॉल में रिपोर्ट कर रहे हैं और बहुत बड़े डेवलपमेंट की जानकारी दे रहे हैं। लेकिन मनीष, सबसे बड़ी बात ये, हमले तो लगातार हो रहे हैं, दस महीने का लंबा वक्त हो चला है इस युद्ध को, लेकिन न्यूक्लियर अटैक को लेकर के बयान लगातार पुतिन की ओर से आते रहे, जिसमें उन्होंने यह भी जोड़ा है कि पहले न्यूक्लियर अटैक रूस नहीं करेगा। अब पहली बार वॉर कंट्रोल रूम में जाना, सैन्य कमांडर से बात करना, क्या अब वो घड़ी आ गई है जब न्यूक्लियर अटैक के बारे में विचार मंथन चल रहा है रूस में?
देखिए, पुतिन का वॉर रूम में जाना, कमान और कंट्रोल रूम में जाना, इसका मतलब ये है कि पुतिन को और रूस को ये अंदाजा है कि ये युद्ध आगे कहाँ तक जाने वाला है और इसीलिए पुतिन खुद इस युद्ध की जवाबदेही ले रहे हैं उस जगह पर कमांडरों के साथ बात करके।
जी।
और उसका मतलब ये है कि रूस को ये अंदेशा है कि जिस तरह से अमेरिका पैट्रियट मिसाइल सिस्टम दे रहा है, जिस तरीके से हजारों की संख्या में अमेरिका और ब्रिटेन के सैनिक वहां पर मौजूद हैं, तो वो नौबत आ सकती है जब रूस को परमाणु हथियार का इस्तेमाल करना पड़ सकता है।
हम्म।
और इसीलिए पुतिन अपने कमांडरों से अपने परमाणु हथियारों की तैनाती के बारे में रिव्यू मीटिंग कर रहे हैं कि बताओ कहां पर कौन कौन से परमाणु हथियार तैयार हैं जिसे कब हम इस्तेमाल कर सकते हैं और वो रेड लाइन क्या होगी जिसके बाद पुतिन अपने सेना को आदेश देंगे कि अब आप न्यूक्लियर बटन दबा दो। जी
मनीष, क्या कुछ बदलाव भी अब देखने को मिलेंगे? जैसा आप बता रहे हैं कि ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट है, क्योंकि अभी तक ऐसा हुआ नहीं था कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन खुद पहुंचे हो वॉर कंट्रोल रूम में। क्या युद्ध की रणनीतियों में कुछ बड़े बदलाव आने वाले समय में हम देख सकते हैं, इसीलिए वो पहुंचे भी थे सैन्य कमांडर से बात करने के लिए?
देखिए, अब तक बीते दस महीनों में अगर आप देखें तो पुतिन कई बार वॉर जोन के कई हिस्से में गए, लेकिन तब ये मैसेज दिया गया कि पुतिन अपनी सेना का मनोबल बढ़ा रहे हैं।
जी।
लेकिन पुतिन ने कहीं भी ये मैसेज नहीं दिया था कि इस युद्ध को वो लीड कर रहे हैं। लेकिन पुतिन का कमांड कंट्रोल रूम में जाकर इस तरीके से मीटिंग करना, एक एक अपडेट लेना, पुतिन दरअसल अपने भी देश में, रूस में भी ये कह रहे हैं कि हाँ, ये मेरा युद्ध है और इस युद्ध को मैं अब जीत कर दिखाऊंगा।
हम्म।
देखिए, एक बार जब पुतिन खुद अपने हाथ में इसकी कमान ले लेते हैं तो उसके बाद रूस अपनी पूरी ताकत झोंकने के लिए तैयार हो जाएगा। और फिर वही बात जो tv 9 पर दुगिन ने कहा था कि रूस को हर हालत में विजयश्री चाहिए, उससे कम हम कुछ भी बर्दाश्त नहीं करेंगे और या तो रूस जीतेगा या फिर दुनिया खत्म होगी।
बिल्कुल।
तो पुतिन का कमांड कंट्रोल रूम में जाना दुगिन के उसी बात को प्रमाणित करता है कि अब रूस और पुतिन उस मोड में चले गए हैं जहां उन्हें विजयश्री से कम कुछ भी मंजूर नहीं होगा। जी।
जाहिर बात है मनीष, जाहिर बात है, दुगिन के साथ जो एक्सक्लूसिव बातचीत आपने की है उसमें बहुत बड़ा संदेश सिर्फ यूक्रेन के लिए नहीं है बल्कि पश्चिमी देशों के लिए है, ये बता करके कि रूस हर हाल में जीतेगा ही इस पूरे जंग में। लेकिन मनीष, एक बात समझाइए, अगर परमाणु अटैक की नौबत आती है तो ये युद्ध यूक्रेन वर्सेस रूस से शिफ्ट होकर रूस वर्सेस अमेरिका हो सकता है। लौटेंगे इस सवाल के साथ, लेकिन जिस एक्सक्लूसिव बातचीत की लगातार चर्चा पूरी दुनिया भर में मीडिया में हो रही है, अलेक्जेंडर दुगिन से TV9 Bharatvarsh सहयोगी मनीष झा की एक्सक्लूसिव बातचीत आपको सुनाते हैं।
My last question is, what will be the moment when this will finish, this war will end, according to your point of view?
There, there is two possibilities. Uh, first possibility that it will win, uh, it will end when we win in that moment. It's not too, too early, when it, it is not too easy as uh, it happens. And there is the second uh, possibility. Uh, the, this fight will end with the end of the world, because whether we win or the world will be destroyed. Because I'm absolutely sure at this time Russia will not be uh, overcome by, by enemy. We don't tolerate any other solution at the end of this war except the victory. And in that, all our people, our state, our president, all of us are totally in accordance.
तो देखिए दो बड़ी जानकारियां। पहले अलेक्जेंडर दुगिन ये कहते हैं कि रूस ये युद्ध हर हाल में जीत कर ही रहेगा, और दूसरा बड़ा डेवलपमेंट जिसके ऊपर लगातार हम जानकारी दे रहे हैं कि अब खुद व्लादिमीर पुतिन ने युद्ध का मोर्चा संभाल लिया है, क्योंकि वो पहुंचे हैं सैन्य कमांडर से बातचीत करने के लिए और युद्ध की रणनीतियों में एक बड़ा बदलाव करने के लिए। लेकिन मनीष हमारे साथ जुड़े हुए आप मॉस्को से, पुतिन जो जिस तरीके से रणनीतियां तैयार कर रहे हैं और दुगिन ने जो बड़ा संदेश दिया है पश्चिमी देशों को, अमेरिका को भी, अगर परमाणु अटैक की नौबत आती है तो जाहिर बात है कि युद्ध यूक्रेन वर्सेस रूस नहीं रहेगा, ये युद्ध हो जाएगा रूस वर्सेस अमेरिका का। पश्चिमी देश कैसे ले रहे हैं दुगिन के इस बयान को और पुतिन के खुद मोर्चा संभालने को लेकर?
आ, बिल्कुल देखिए, वैसे भी अगर रूस की नज़र से देखें तो ये युद्ध रूस बनाम यूक्रेन कभी था ही नहीं।
जी।
रूस की तरफ से तो हमेशा यही कहा ही जा रहा था कि यूक्रेन को आगे करके अमेरिका और पश्चिमी देश इसे लड़ रहे हैं, और बीते दस महीने में वो दिख भी रहा है। लेकिन जो बात दुगिन कह रहे हैं, जो बात Putin command and control room में जाकर दुनिया को मैसेज दे रहे हैं, तो दरअसल पूरी दुनिया इस वजह से समझ रही है कि रूस की असली मंशा क्या है। जो बात दुगिन कह रहे हैं यही बात एग्जैक्टली दुनिया समझ भी रही है।
जी।
इसीलिए अब अमेरिका भी तैयार हो गया है पैट्रियट मिसाइल सिस्टम को देने के लिए।
देखिए, इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, लगातार जिस तरह की बर्फीली हवाएं चल रही है, आप इससे अंदाजा लगाइए कि जब ये हालत मास्को में है तो वॉर जोन में उस जगह फ्रंट लाइन पर किस तरह के हालात में रूस और यूक्रेन के सैनिक लड़ रहे हैं।
हम्म
लेकिन इसके बाद भी देखिए कि क्या हो रहा है कि लगातार युद्ध भयानक हो रहा है, भीषणतम रूप ले रहा है। तो इसका मतलब यह है कि रूस को हर हालत में जीतना है, रूस हार बर्दाश्त नहीं कर सकता है, क्योंकि पुतिन को पता है कि ये उस, उनके भी अस्तित्व का सवाल है और ऐसे में वो कोई भी कदम उठा सकते हैं और इसीलिए वो वॉर रूम तक जाते हैं।
बिल्कुल।
और यही बात दुनिया में खास करके पश्चिमी देश और अमेरिका समझ रहा है कि अगर कोई ऐसी नौबत आई तो पुतिन परमाणु बम का इस्तेमाल करने से नहीं हिचकेंगे। और यही सबसे बड़ी खतरे की बात है हम सब के लिए, न केवल रूस, यूक्रेन, अमेरिका के लिए, बट भारत में रहने वाले हम सब लोगों के लिए भी खतरे की बात है, क्योंकि।
बिल्कुल बिल्कुल मनीष, इस लिहाज से क्योंकि अगर परमाणु अटैक होगा तो इसके बुरे अंजाम पूरी दुनिया को भुगतने पड़ेंगे। बहुत शुक्रिया मनीष हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस एक्सक्लूसिव खबर पर जानकारी देने के लिए। आज का सबसे बड़ा डेवलपमेंट बैटल ग्राउंड से खुद पहुंचे रूस के राष्ट्रपति पुतिन, सैन्य कमांडर से बातचीत कर रहे, घंटों समय बिताया है और युद्ध की रणनीतियों में बदलाव की बात कर रहे हैं।